यदि तुम्हारे यहाने काकर अचार्य की पुकार है तो मुझे ये चुनोती सिविकार तिविकार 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 तेहरो युवान हस्तिनापूर के राजकुमार को चुनोती देने से पूर्व तुम्हें समस्त हस्तिनापूर की प्रजा को अपना परिचे देना हो हाँ वो आवर्शक भी है ताकि अर्धुन के बाणों से घालोने के पश्चात इससे इसके घर पहुँचाए जा सके कौन हो तुम युवक अपना परिचे दू पीता हुआ समय लोटकर नहीं आता मामहीम परन्तु बीते स्मरन लोटकर आते हैं दनुष से निकला हुआ बाणि लोटकर नहीं आता परन्तु दनुष की प्रत्यंचा लोटकर आती है अतीद को भूतकाल इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो वर्दमान में लोटकर आता है मैं हस्तनापुर का अतीद हूँ जो आज लोटकर आया जिसे बाड को छूने का अधिकार नहीं मिला वो बाड का प्रहार लेकर आया है सत्य कहने पर जिसका उपहास उडाया गया वो सच्ची चुनाती लेकर आया है जिसके निरा बाड भाई को मार दिया गया वो न्याए का प्रथिकार लेने आया है जिसे दनुर ग्यान के लिए आयोग्या समझा गया वो अपनी योग्यता का सम्मान लेने आया है अब क्रपा करके मुझे अपने शिष्चे के रूप में स्विकार कर लीजे मैं केवल और केवल राज को मारो को ही सिक्षा देता हूँ करण आज मुझे शस्त्र का त्याग करना पड़ा है किन्तु आगे जीवन में किसी कारण वश अगर मुझे शस्त्र उठाना पड़ा तब उसका त्याग कोई नहीं करवा पाएगा अधिरत का पुत्र करण शोन का भाई करण पांडवो का शत्रू करण पांडवो का शत्रू करण प्राथे करण करण अधिरत करण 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 अर्जुन कुरुवंची है अर्जुन शत्री है अर्जुन राजकुमार है और तम तुम केवल एक सूथ पुत्र हो सूथ पुत्र अर्जुन करण अर्जुन करण करण मौन क्यों हो गए सूथ पुत्र अर्जुन धार्युकी लाज बचाने आये थे ना अब अपने कुल और जाती पर कदाचित लजजारी है लजजट नहीं हो मैं फिरकोदर लजजट नहीं हो कि मेरा जनम एक सूथ कुल में हुआ करव है मुझे कि मेरे पता एक सार्थी है परंतु शोब है कि युद्मे महारती से पहले बाडों का सामना करने वाले सार्थी खो यहां सम्मान का पात्र नहीं समझा जाता अबिभान है मुझे मेरी माता के लालन पालन पर कि जिसने एक सूथ को एक धंदुधर बनने के योग्या बनाए एक योधा बनाए योधा बनाए परंदुगलानी है इस संसार के सबसे महान जोधा आज तक जैसे जाती और कुल के युद में उचे हैं आमे सूथ पुत्रहू सूथ पुत्रहू हामे सूथ पुत्रहू आमेशासी आजराचक पूदरो! इसी कारण तुभे द्वंद की अनुमती नहीं दिया सकती केवल एक राजकुमार को ही इस रंग भूमी में द्वंद की अनुमती दिया सकती क्यू माम हीम मोती किस सागर से आता है कौन पूछता है उसे माला में ही प्रवया जाता है ना सागर जल्धारक और स्वयम्बे समाने से पूर उससे उसका उगधाम नहीं पूछता कुम किसी भी माटी से बना हो उसका लक्ष केवल प्यास भुजाना ही होता है किन्तु वरन पथा दशकों से चलिया रही उसके कुछ नियम है जिनका उलंगन असंभव है नियम ये थे कि वर्न विभाजन करम से हो आप लोगों ने उसे जर्म से जोड़कर नियम बदल डाले तो आज नियम क्यों नहीं बदल सकते दूरू परशुराम जर्म से एक ब्रामिन है और करम से एक शत्रिया है विश्व मित्र राजकुल में जनम लेखर एक ब्रामिन शी बन सकते हैं तो क्या एक तूप पुत्र को अपने करम से दूंद का अधिकार्द ही मिल सकता क्योंकि सूत का केवल एक ही करम है रत के रास को संभालना धनश्य के प्रतिंचा को नहीं क्योंकि लोग खंसे तलवार निर्मित हो सकती है आभूशा नहीं स्वरण की माला में केवल मानिक जड़े जा सकते हैं कोईले के खंड नहीं और जो हीरब खंड संभराट के मुक्ष की शोबा बढ़ाता है वो भी कोईले की खंड से ही बनता है अर्जुन को सर्वश्रेश्ट सिथ करने के लिए कितने नियम बनाएंगे और कितने नियम तोड़ेंगे आप मुझे शिष्य नहीं बनाया भील पुत्र एकलववय से कुरु दक्षना में तायने हाथ का अंगूठा ले लिया और जब लगा कि अर्जुन को ललकारने के लिए कोई नहीं तो संसार के समझ धनुदार्यों को चुनोती थी और अब मैं प्रस्तुद हूँ तो तरक तेरे कि में चुनोती का बात रही नहीं क्या अपकी सोच एक सूद को संसार का भाग नहीं मानती बात! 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 बस करो करना तुम मेरे सम्मान को ललका रहो बस करो! नहीं! मैं आपके अन्याई को ललका रहाँ ये के सन्याई है मामहीम मैं इस दीती को नहीं मानता! इसका निरने हस्तिनापूर की प्रजा करें! जिस हस्तिनापूर के समक्ष तुमने उसके राजकुमार अर्जुन को चुनौती दी है! पूछो उस प्रजा से! क्या वो अपने राजकुमार का दवन एक सूत पुत्र के साथ ओते हुए देखने की चुक है? चेनाप सूपुर के दother से! जड़ा सुपुर्ण जड़ा तुहें अपने प्रशन का उत्तर मिल गया कर अब रस्थान करो परन्तु बॉसकर्ण अबने प्रश्थान कि सीक न ही स्वीकारी और अचार जी की चेतानी न ही स्वीकारी अब क्या प्रजागातिरसकार भी नहीं स्वीकार हो गए घर चलो, समझने का प्रयास करो, तुम्हारा जीवन पुरस्कार नहीं, ये पुरस्कार है घर चलो महमहीम, चार्यवत, इसे शमा कर दीजी ये मूर्ख है, उदंड है, कहा कैसे वेफार करना है, इसकी समझ रही है इसे तुगत पुत्र है ना, राजग्यन की समझ रही है इस बुद्धि हिंद्रिष्ट उदंड को शमा कर दीजे शमा कर दीजे मुखम्चो द्रमस की तहा, युद्ध्या धमान हम्कारा, यदो धर्मस तको जया जहां हमारा स्थान नहीं, आ हमारा सम्मान नहीं फेरो कान इस बुद्धि हिंद्रिष्ट उदंड को शमा कर दीजे शमा कर दीजे घर चलो पूतर, घर चलो सीखो सूत पूतर सीखो, अपने पिता से मर्यादा की सीमा सीखो सार्थी बन्ने की याचना लेकर आते, तो पदाचित अर्जुन की सेव में रख लेते परन्तु तुम तो द्वंद करने चले आए जाओ सूत पूतर, घर जाकर अपने पिता से मर्यादा का पाठ सीखो भीम पहले तुम मर्यादा में रहना सीखो अधिरत महादे, मैं अपने अनुष्की ओर से, आपसे शमा चाता हूँ खर चरो पुतर, जहाँ हमारा स्थान नहीं, वह हमारा सम्मान नहीं मेरे होने वाले सम्राठ, इस अर्जुन के हर दिव्यास्त्र का उत्तर है ये करनास्त्र इसे अपने हाथ से ना जाने देना, ना आप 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 मैं तो धनुर्धारी बनूंगा जो सूत धनुष्का स्पर्श करता है उसका हाथ कार दिया जाता है तुम एग्वांद की अनुमती खदा भी नी बिल सकती अर्जुन कुरुवंची है, अर्जुन चत्री है, अर्जुन राजकुमार है और तुम, तुम के वर रेक सूत पुत्रा हो, सूत पुत्रा हो हैरो कार्ण अर्जुन चत्रा है जरे प्लचन के अर्जुन चत्राश्ट का जर्जुन चत्राश्ट पूजी तो कहा करने अचारे ने अर्जुन को सर्वशेष्ट सिद्ध करने के लिए नियम बनाए और फिर उन्हें भंग भी कर दिया उन्होंने भरी रन भूमी में स्वयम ललकार दी और जब कान चुनौती के लिए प्रस्तुत हुआ तो उसे अयोग्य सिद्धर दिया पिता श्री जदि कान इस पर्दा के नियमों के अंतरगत अयोग्य है तो मैं दुर्योधन ये घोशना करता हूँ कि इस पर्दा ही अन्याय पून है इसकी नियम नहींती सम्मत नहीं दुर्योधन हाँ चारियोधन यदि नियम ये है के एक राजपुत्र ही राजपुत्र का सामना कर सकता है तो नियम ये भी है के एक गदाधारी को एक गदाधारी का एक खड़त धारी को एक खड़त धारी का और और एक धनो धारी को ही एक धनो धारी का सामना करना होगा क्या एस नियम का पालन हुआ इस पर्दा में राजकुमार तुरियोधन तुम नियमों में परिवर्तन नहीं कर सकते एक राजा या राजकुमार का ध्वंद केवल एक राजा या राजकुमार के संग ही हो सकता तो ठीक है अगर नियम नहीं बदले जा सकते हैं तो मैं करन का परिचे ही बदल देता हूँ यदि एक राजा या राजपुत्र ही इस रंग भूमी में चुनौती दे सकता है तो मैं आज कान को निमांतर राज या अन्ignmentप्रदेश का राजा खोषित कता झाल झाल